रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव कल विडियो कांफ्रेंसिंग के जरिए देश के सभी रेलवे जोन से जुड़े और राज्यवार बजट की जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि मोदी सरकार 3.0 में रेल विकास को लेकर देश में बड़ा काम करने जा रही है। इसके लिए देश के सभी राज्यों को भारी भरकम बजट दिया गया है। इस समय nagpur मध्य रेल के सभागार में सभी इस चर्चा से जुड़े थे।
आम बजट को लेकर केंद्रीय रेल, सूचना एवं प्रसारण, इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि अर्थव्यवस्था पहले की तुलना में अधिक लचीली और मजबूत स्थिति में है। उन्होंने कहा कि आज की अर्थव्यवस्था कल्याण, राजकोषीय विवेक, पूंजी निवेश और विनिर्माण में निवेश का एक संयोजन है। सरकार ने रेलवे को विश्व स्तरीय बनाने पर विशेष जोर दिया है। इस वित्त वर्ष 2024-25 के लिए सरकार ने रेलवे के लिए रिकॉर्ड दो लाख बासठ हजार दो सौ करोड़ रुपए का पूंजीगत व्यय आवंटित किया है। आगे बताते हुए अश्विनी वैष्णव ने कहा कि रिकॉर्ड आवंटन के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को धन्यवाद देता हूं। साथ ही आगे वित्तीय जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि 2024-25 के दौरान रेलवे के लिए सकल बजटीय सहायता दो लाख बावन हजार दो सौ करोड़ रुपए है। इससे पहले 2023-24 में सकल बजटीय सहायता दो लाख चालीस हजार दो सौ करोड़ रुपए थी, जो कि केवल अट्ठाईस हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए थी। पूंजीगत व्यय में वृद्धि का परिणाम स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है, क्योंकि भारतीय रेलवे ने वित्त वर्ष 2023-24 में एक हजार पाँच सौ अट्ठासी मीट्रिक टन का सर्वकालिक उच्च माल लदान हासिल किया है, जो 2014-15 में एक हजार पंचानवे मीट्रिक टन था और रेलवे 2030 तक 3000 मीट्रिक टन के लक्ष्य की ओर बढ़ रहा है। रेलवे ने 2023-24 में दो लाख छप्पन हजार तिरानवे करोड़ रुपए की सर्वकालिक उच्च कुल प्राप्तियां हासिल की है और पूंजीगत व्यय के पूरक के लिए 3,260 करोड़ रुपए का शुद्ध राजस्व उत्पन्न किया है। रेल मंत्री ने कहा कि पिछले 10 वर्षों में रेलवे ने इकतीस हजार एक सौ अस्सी ट्रैक किलोमीटर चालू की है। ट्रैक बिछाने की गति 2014-15 में 4 किलोमीटर प्रतिदिन से बढ़कर 2023-24 में चौदह दशमलव चौपन किलोमीटर प्रतिदिन हो गई है। 2014 से 2024 के दौरान भारतीय रेलवे ने 2014 तक केवल 21,413 रोड किलोमीटर की तुलना में इकतालीस हजार छह सौ पचपन रोड किलोमीटर आरकेएम का विद्युतीकरण किया है। इस वर्ष के बजट में औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए अतिरिक्त धनराशि आवंटित की गई है। आगे उन्होंने बताया कि पीटीआई की एक रिपोर्ट के मुताबिक वैष्णव ने कहा कि महाराष्ट्र में रेलवे परियोजनाओं में लगभग एक लाख तीस हजार करोड़ रुपए का निवेश किया गया है और राज्य में उनकी प्रगति को बहुत अच्छा बताया गया है। उन्होंने उल्लेख किया कि नई रेलवे लाइनों, ट्रैक दोहरीकरण और गतिज ऊर्जा पहल के लिए इक्यासी हजार पाँच सौ करोड़ रुपए रखे गए हैं। गौरतलब है कि इस विडियो कांफ्रेंसिंग के दौरान nagpur मध्य रेल के एडीआरएम पीएस खैरकर भी मौजूद थे। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।